हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो ipl 2023 बस कुछ वक्त दूर है, तो आज हम प्रीव्यू करने वाले हैं डिफेंडिंग चैंपियन gujarat titans को, जो कि काफ़ी ज़्यादा ताकतवर टीम मानी जा रही है और स्ट्रॉन्गेस्ट टीम में से एक है। और इनके पांच इम्पैक्टफुल प्लेयर भी बताऊंगा जो कि इस पूरे सीज़न में आपको सबसे शानदार परफॉर्मेंस करते हुए देख सकते हैं। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपनी फेवरेट टीम कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं gujarat titans team की। आपको मैं प्लेइंग 11 बता दूंगा, स्ट्रॉन्गेस्ट प्लेइंग 11, और फिर बात करेंगे इनकी क्या स्ट्रेंथ और weakness हो सकती हैं और इनके पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ है और भी काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि गुजरात की क्या प्लेइंग 11 होने वाली है। तो इसमें आपको शुभमन गिल देखने को मिलेंगे, रिद्धिमान साहा ओपनिंग करते हुए देखने को मिलेंगे, then Kane Williamson, Hardikpandya, David Miller आपके पहले मैच में अवेलेबल नहीं है तो उनको रिप्लेस कर सकते हैं ओडियन स्मिथ या फिर मैथ्यू वेड। एंड उसके अलावा Rahul Tewatia, Rashid Khan, then Shivam Mavi, Alzarri Joseph, Mohammed Shami, then आपको देखने को मिलने वाले हैं यश दयाल या फिर साई किशोर में से एक आपको, या कंडीशन पर डिपेंड करेगा कि कैसी कंडीशन है उस हिसाब से अपने प्लेइंग 11 ये चेंज करते हुए जाएंगे। तो जो gujarat titans की पहले हम बात करते हैं स्ट्रेंथ, इनकी जो पूरी टीम है ये इसने सारे एरिया कवर कर रखे हैं कि फिनिशर भी इनके पास है, लाइक आपके डेविड मिलर हैं, hardikpandya हैं जो कि काफ़ी शानदार रोल निभा रहे हैं, राशिद खान और राहुल तेवतिया भी गेम फिनिश करने लगे हैं। यानी कि ये जो टीम है एक प्लेयर पर डिपेंड नहीं है और काफ़ी ज़्यादा इसके हर खिलाड़ी मैच विनर निकल के आता है और हर मैच में कोई ना कोई आपके बल्ले से या फिर गेंद से परफॉर्म करके दिखाता है। और इनकी सेकंड स्ट्रेंथ है कि इनके जो ओपनर है ओपनिंग में यानी शुभमन गिल जो है इस टीम की बहुत बड़ी ताकत है, जो कि विकेट फेंकते नहीं है और कंसिस्टेंट रन अपनी टीम को बना के देते हैं। हर कोई ना कोई टीम चाहेगी कि उनकी टीम में एक या दो ऐसे खिलाड़ी हों जो कि कंसिस्टेंट यानी एंकर रोल करे, जो कि निभा सकते हैं इस टीम के लिए Shubman Gill and second Kane Williamson इस टीम के लिए काफ़ी अच्छा रोल निभाते हुए आपको दिख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस टीम की weakness क्या हो सकती है। तो स्ट्राइक रेट इस टीम की बड़ी weakness हो सकती है। ये टीम आपको अगर पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे ये टीम टारगेट सेट करते हुए दिखेगी, ये वन फिफ्टी, वन सिक्सटी तक ये अटक के रह जाएंगे। और स्ट्राइकर्स की इस टीम में कहीं ना कहीं कमी है। पिछले सीज़न में अगर आपको मैं बता दूं, hardikpandya और डेविड मिलर ने साढ़े चार सौ से ज़्यादा रन बना के इस टीम को डिफेंडिंग चैंपियन बनाया है यहाँ पर, तो इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड रहेगी ये। हालांकि शुभमन गिल भी अच्छा परफॉर्म करते हैं, फाइनल में भी अच्छा परफॉर्म किया, बट यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ना, इस टीम में क्या ऐसा कोई बल्लेबाज है जो कि 200 या 250 के स्ट्राइक रेट से अपनी टीम को बल्लेबाजी करके दे, 6 बॉल पे 20-25 रन लगा के दे। ऐसे ही बल्लेबाजों की जरूरत कहीं कहीं ना कहीं गुजरात को है और कहीं इनको 12 बॉलों में 30 रन चाहिए तो गुजरात की टीम स्ट्रगल कर सकती है अगर इनके 5 या 6 आउट हो जाए तो। तो ये गुजरात के लिए बड़ी प्रॉब्लम है। अब मैं बात करूंगा कि इस टीम के लिए कौन हो सकता है इम्पैक्टफुल प्लेयर और कौन सा खिलाड़ी इस टीम के लिए अच्छा करते हुए आपको देखने को मिलने वाला है। तो उसमें आपको देखने को मिलेंगे hardikpandya नंबर 1 कैप्टन है, ऑलराउंड परफॉर्म करेंगे और थ्री डी प्लेयर है ये भी, और कभी भी अपना गेम पलट सकते हैं। और सेकंड जो इस टीम का सुपर स्ट्राइकर होगा वो होगा आपका शुभमन गिल। ये साल इनके लिए बहुत ही ज़्यादा कमाल का गया है और गेम कभी भी पलट सकते हैं ये, और शतक 2 या 3 आपको देखने को मिलने वाले हैं इस ipl 2023 में शुभमन गिल के बल्ले से।
और तीसरा जो सुपर स्ट्राइकर है वो आपके राशिद खान है, जो कि आपको कई मैचों में मैच फिनिश भी करेंगे और बैटिंग से मैच जिताएंगे और कई जगह आपको गेंदबाजी से भी मैच जिताएंगे। जहाँ भी कोई बैट्समैन सेटल होता है तो उसको राशिद खान सबसे पहले निपटाते हैं। अपोजिशन टीम का सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, बड़ा खिलाड़ी कोई भी ज़्यादा हवा में उड़ रहा है तो राशिद खान उसको नीचे लेके आते हैं। तो राशिद खान इसलिए सबसे ज़्यादा स्पेशल है इस gujarat titans team के लिए। अब चौथा जो खिलाड़ी है वो जो स्पेशल है वो केन विलियमसन होने वाले हैं, यानी कि जैसे ही क्रूशल मैचेस होते हैं ना तो सारी टीमें चौक कर जाती हैं। तो हर टीम को एक केन विलियमसन जैसे बल्लेबाज की तलाश है जो कि आपकी टीम की जो नाव गिर रही होती है ना उसको संभाल सके, और वो एंकर रोल जो है वो केन विलियमसन, शुभमन गिल आपको एक अलग रोल में मिलने वाले हैं इस सीज़न में कि gujarat titans के लिए आपको एक अलग शुभमन गिल देखने को मिल सकते हैं। पांचवें जो खिलाड़ी हैं वो है आपके शिवम मावी, बहुत ही ज़बरदस्त बाय है और इन्होंने इंडिया के लिए अभी कुछ ही मैच खेले हैं, बट इनकी बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कमाल की है। गेंदबाजी में अगर ये अपनी थोड़ी एक्यूरेसी ले आए और स्मार्ट बॉलिंग करें तो विरोधी टीम को चौंका सकते हैं, इनके पास मादा है। तो गुजरात की टीम मेरे हिसाब से क्वालिफायर्स में देखने को मिलेगी आपको। और आप बताइए कि आपको गुजरात की टीम कैसे लगी। अगर अच्छे लगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते।